ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। महातूफान बिपरजॉय क्या haryana में भी कहर बरपाएगा? इस सवाल का जवाब आप जरूर जानना चाहेंगे। इसी सवाल के जवाब के लिए कृषि मौसम वैज्ञानिक प्रोफेसर सी एस डागर से खास बातचीत की है total news bureau head doctor Mahesh Kumar ने।
बिपरजॉय महातूफान क्या haryana में भी कहर बरपाएगा? ये सवाल आपके जहन में जरूर होगा और इसी सवाल के जवाब के लिए कृषि मौसम वैज्ञानिक प्रोफेसर सी एस डागर इस वक्त हमारे साथ बने हुए। सर, बिपरजॉय देश के कई हिस्सों में महातूफान ने तबाही मचाई है, क्या इसका असर haryana पर भी पड़ सकता है?
जी, आप थोड़ा आंशिक प्रभाव की संभावना haryana में भी है, लेकिन जो तबाही वाली जो आप बात करें तो ऐसी चिंता की कोई बात नहीं है, क्योंकि आज शाम तक ही जैसे अभी कच्छ और सौराष्ट्र तक ये स्थित है तो ये थोड़ा कमज़ोर होने लग रहा है, तो haryana तक नो डाउट असर आएगा इसका। आ, कुछ मौसम में परिवर्तन होगा, एक दो जगह कुछ बूंदाबांदी की भी संभावना इससे बन रही है, साथ में थोड़ी हवाएं तेज चलने की संभावना है, बाकी उससे ज़्यादा कोई संभावना नहीं है। और जो मुख्यतः जो इसका जो असर आने की संभावना अगले चार पाँच दिनों में, वो जो राजस्थान से लगता जो हमारा क्षेत्र है, हमारा जो पश्चिमी, जो दक्षिण पश्चिमी जो क्षेत्र है, तो वहाँ पे थोड़े से चांसेस बन रहे हैं। बाकी चिंता की ऐसी कोई बात नहीं कि यहाँ तबाही लाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत आंशिक प्रभाव haryana में देखने को मिल रही है।
तो जिक्र आप कर रहे हैं कि तेज हवाएं तो जरूर चलेंगी, लेकिन इसे तूफान का नाम नहीं दिया जा सकता।
नहीं, ये यहाँ हम उसको तूफान नहीं कह सकते। तेज हवाएं 30 से 40 किलोमीटर पर आवर जो मैक्सिमम स्पीड हो सकती है, उससे ज़्यादा की संभावना नहीं है।
तो ऐसे में haryana के किसानों को क्या कुछ सलाह आप देंगे?
कपास के किसान अगर रोक सकते हैं तो एक दो दिन वो सिंचाई रोक लें, क्योंकि जहाँ थोड़ी बहुत बूंदाबांदी की संभावना है तो उसको देखते हुए कुछ सिंचाई अगर रोक सकते हैं तो रोक सकते हैं। दूसरा, जो किसान किसी और जो मौजूदा फसल में कोई स्प्रे वगैरह, कोई केमिकल स्प्रे अगर करना का जो विचार कर रहे हैं तो अगर संभव हो तो उसको भी रोक सकते हैं।
तो ऐसे में अगले दो से तीन दिनों के मौसम को लेकर haryana के लिए क्या कुछ पूर्वानुमान?
आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे और एक दो जगह बारिश की संभावना है। तापमान में गिरावट दर्ज करने की संभावना है।
चलिए, भीषण गर्मी से तो haryana के लोगों को राहत मिलेगी। बिपरजॉय किसी भी तरीके से तबाही haryana में पैदा नहीं करेगा, कृषि मौसम वैज्ञानिकों का ये पूर्वानुमान है। हालांकि तेज हवाएं और राजस्थान की सीमा के साथ लगते इलाकों में बूंदाबांदी जरूर देखने को मिल सकती है। सहयोगी कमल के साथ doctor Mahesh Kumar, total news, Hisar.